नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं डॉक्टर अविनाश चंद्रा, जो कि बिहार के सबसे जाने माने फिजिशियंस में से एक हैं। आज हम Doctor Saheb से पेट दर्द के बारे में बातचीत करने वाले हैं। एक ऐसी चीज़ जो कि लोगों को लगता है सबसे आम समस्या है, लेकिन अगर इसे नज़रअंदाज किया जाए तो वो काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ सकता है। सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
Doctor Saheb, पेट दर्द सुनने में लोगों को लगता है सबसे आम समस्या है, अपने आप ही ठीक हो जाती है, लेकिन आज मैं चाहूंगी आप हमारे दर्शकों को ये समझाएं कि पेट दर्द चिंता का कारण कब कब बन सकता है।
देखिए, पेट दर्द को कभी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। पेट दर्द आदमी ये सोच के इग्नोर कर देता है कि अरे कुछ नहीं है, गैस होगा, और इसके कारण क्या है, कोई भी कोई गैस की दवाई खा लेते हैं, आराम हो जाता है और उसे छोड़ देते हैं। कभी भी पेट दर्द को इग्नोर ना करें। पेट दर्द के बहुत कारण हो सकते हैं। मुख्यतः गॉल ब्लैडर में स्टोन होना, किडनी में स्टोन होना, आंत के अंदर सूजन होना, आंत के अंदर घाव होना जिसे अल्सर कहते हैं, और सबसे प्रमुख कभी-कभी इन ऐसे केसेस में आंत के अंदर ट्यूमर होना या कैंसर का भी कारण होता है, जिसके कारण पेट में दर्द हो सकता है। इसलिए कभी पेट दर्द को अंदर नज़रअंदाज न करें।
जी Doctor Saheb, अभी आपने कहा कि पेट दर्द को नज़रअंदाज ना करें, तो ऐसे कौन से लक्षण हो पेट दर्द के साथ साथ जो आते ही लोगों को सीधे डॉक्टर से मुलाकात करनी चाहिए?
पेट में दर्द हो, उल्टी हो, वजन कम हो, या पेट के दर्द के साथ खून की उल्टियाँ हो या काला मल हो तो डॉक्टर के साथ ज़रूर मिले। कभी-कभी अगर किडनी में स्टोन होता है तो पेट दर्द के साथ पेशाब की समस्याएं भी उत्पन्न हो जाती हैं, पेशाब रुक जाता है या रुक रुक के पेशाब होता है। अगर ये सब लक्षण हो तो आप डॉक्टर से जल्द ही मिलें।
जी।
पेट दर्द में वजन कम होने लगता है तो आप जल्दी से जल्दी मिले, क्योंकि ये हो सकता है कि कैंसर का लक्षण हो।
जी Doctor Saheb, अगर किसी को पेट दर्द लगातार हो रहा है, यानी कि बिल्कुल आराम नहीं है, दवाइयाँ भी ले ली है, तो उसका क्या कारण हो सकता है?
समुचित इलाज कराएं, अपना इन्वेस्टिगेशन अच्छे से कराएं। पेट दर्द में हम लोग कॉमन ब्लड टेस्ट कराते हैं, अल्ट्रासाउंड इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस होता है। अगर अल्ट्रासाउंड से पता नहीं चलता है तो हम लोग सीटी स्कैन कराते हैं। सीटी स्कैन कराएंगे या फिर उससे भी नहीं पता चलता है और दर्द के साथ अगर खून की उल्टियाँ हो रही हैं तो हम लोग अपर जीआई एंडोस्कोपी करके ये देखते हैं कहीं आंत में ट्यूमर तो नहीं है, कहीं आंत में घाव तो नहीं है, और उस विधा पे हम लोग आगे इलाज करते हैं। इसके बाद भी अगर आपको इलाज से फ़ायदा नहीं हो रहा हो तो कुछ और सोचने की आवश्यकता ज़रूर पड़ती है। या तो आप सही ढंग से दवा नहीं खा रहे हैं या डॉक्टर के बताए अनुसार आप परहेज़ नहीं कर रहे हैं, इसी कारण आपको फ़ायदा नहीं हो रहा होगा।
जी Doctor Saheb, कई बार ये भी होता है लोगों को पेट दर्द के साथ कि वो लोग, उन्हें लगता है कि घर में कोई दवाई ले लेंगे, कोई घरेलू उपचार कर लेंगे तो ठीक हो जाएगा, शायद सिर्फ गैस की वजह से समस्या हो रही है। तो ये जो सोच है ये किस हद तक सही है?
ये सोच बहुत ही खतरनाक और घातक हो सकती है। कभी भी ओवर द काउंटर मेडिसिन न ले, अपने आप को डॉक्टर न समझे और जब भी दर्द हो तो डॉक्टर से कंसल्ट अवश्य करें। कोई ज़रूरी नहीं कि पेट में अगर दर्द हो रहा है तो आपको गैस के कारण ही हो रहा हो, वो आपको बिलेरी कोलिक भी हो सकता है, रीनल कोलिक भी हो सकता है, अल्सरेटिव कोलाइटिस के कारण भी दर्द हो सकता है, पेट में अल्सर के कारण दर्द हो सकता है, पेट में ट्यूमर के कारण भी दर्द हो सकता है। इसलिए कभी भी पेट दर्द को नज़रअंदाज न करें।
जी Doctor Saheb, पेट दर्द के साथ एक और समस्या काफ़ी आम है, पेट में भारीपन होना। इससे भी लोग काफ़ी परेशान रहते हैं, लेकिन समझ नहीं पाते हैं कि इसका असली कारण क्या है और क्या नहीं।
देखिए, पेट दर्द और पेट का भारीपन कहीं ना कहीं जुड़ाव हो सकता है। अगर आपको गैस ज़्यादा बन रहा है तो पेट में दर्द होगा और दर्द के कारण उस वक्त भारीपन हो सकता है। इसलिए पेट दर्द और भारीपन हो तो कुछ हद तक हम ये कह सकते हैं कि हाँ, गैस के कारण हो सकता है, लेकिन इसे आप नज़रअंदाज न करें। पेट में भारीपन भी है तो आप एक बार डॉक्टर से अवश्य मिले, डॉक्टर कुछ टेस्ट प्रिस्क्राइब करेंगे, वो टेस्ट कराएं।
जी Doctor Saheb, क्या इसका लिवर से कोई कनेक्शन हो सकता है इस पेट के भारीपन का?
हो सकता है अगर लीवर आपका कमज़ोर हो, लीवर फेलियर हो, तो पेट में पानी भरेगा तो पेट में भारीपन होगा, डेफिनेटली लीवर के साथ कनेक्शन हो सकता है।
जी उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो सारी बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। तो अगर आप पेट में दर्द और पेट में भारीपन इस समस्या को हल्के में लेते हैं तो आपको थोड़ा सतर्क हो जाना चाहिए, क्योंकि ये शुरुआती लक्षण हो सकते हैं किसी गंभीर बीमारी के। इसीलिए अगर ये समस्या आपको होती है तो डॉक्टर से मिले और खुद डॉक्टर ना बने। बाकी की वीडियोस के लिए चैनल के साथ बने रहें। अगर इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप बता सकते हैं Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं। धन्यवाद।